नमस्कार दोस्तों, Harsh Ke Saath Raj YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को Bihar state university service commission BSUSC द्वारा जो Assistant Professor के साक्षात्कार आयोजित की जा रही है, सहायक प्रोफेसर के Interview में किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, पैनल में कितने मेंबर होते हैं, Interview कितने मिनट का होता है, इन सभी के बारे में इस वीडियो में मैं आप सभी के बीच साझा करूंगा। तो आप शुरू से अंत तक जरूर देखें। तो सर्वप्रथम मैं अपने बारे में आप सभी को जानकारी दे दूं। दोस्तों, मैं जो है 10 से अधिक कॉलेजों में साक्षात्कार दिया हूं। वर्तमान में मैं दिल्ली विश्वविद्यालय में जो है अस्थायी रूप से सहायक प्रोफेसर पद पर कार्यरत हूँ। साथ ही साथ Bihar state university service commission के द्वारा जो चयनित अभ्यर्थी हुए हैं, जो हमारे सीनियर्स हैं या हमारे मित्र हैं, उनके भी अनुभव जो है इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के बीच साझा कर रहा हूँ। पैनल में जो मेंबर होते हैं, कितने मेंबर होते हैं? 5 मेंबर। अब मन में यह प्रश्न आता है कि किस प्रकार के जो है ड्रेस पहनकर जाना चाहिए, तो फॉर्मल ड्रेस, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो, फॉर्मल ड्रेस पहनकर जाएं। सबसे महत्वपूर्ण यह जानना जरूरी है कि किस प्रकार के सवाल पूछे जा रहे हैं Bihar state university service commission द्वारा, जो कि Assistant Professor की हो रही है। 8 जून को जो है साहित्य विषय के साक्षात्कार होना है, या आगे भी चाहे राजनीति विज्ञान हो, हिस्ट्री हो, चाहे संस्कृत हो, उर्दू हो, सभी विषयों में अभी साक्षात्कार होने हैं। तो सभी छात्रों के लिए यह वीडियो उपयोगी होगी। तो ये ध्यान रखना है कि जो छात्र पीएचडी कर चुके हैं उनको विशेष रूप से यह ध्यान रखना है कि आपके जो पीएचडी के टॉपिक हैं, जो भी टॉपिक हैं पीएचडी, आप जिस विषय पर, जिस टॉपिक पे आपने पीएचडी की है उसके बारे में विशेष रूप से ध्यान रखना है। 5 पब्लिकेशन होंगे, उस पब्लिकेशन के सभी पब्लिकेशन को ध्यानपूर्वक आप पढ़ लेंगे। पब्लिकेशन से भी सवाल पूछे जाते हैं और आप जिस विषय से हैं उस विषय के बेसिक चीज़ को जो है अच्छे तरीके से आप पढ़ लेंगे। और ये भी ध्यान रखना है कि मेंबर द्वारा ये भी पूछा जाता है कि आप फ़िलहाल जो है क्या कर रहे हैं, रिसेंट टाइम में आप कहीं पढ़ा रहे हैं, सवाल पूछे जा सकते हैं। साथ ही साथ इस विषय में आप, आपका पसंदीदा जो है टॉपिक है उसके बारे में ये पूछा जा सकता है कि आप 2 से 5 मिनट तक जो है इसके बारे में बताइए कि आप बच्चों को किस प्रकार से पढ़ाएंगे।
तो ये इस पर विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। बेसिक चीज़ सर्वप्रथम, साथ ही पीएचडी से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड, पीएचडी के दरमियान जो आपने रिसर्च पब्लिकेशन किया है, पेपर पब्लिकेशन किया है, उसके बारे में विशेष रूप से ध्यान रखना है। मेथोलॉजी भी, रिसर्च मेथोलॉजी से भी रिलेटेड आप उस पर भी कुछ काम कर लेंगे। और यह कोशिश रहे, ऐसा नहीं है कि हर छात्र का इंटरव्यू जो है पीएचडी टॉपिक पर ही होगा। ये निर्भर करता है छात्र पर कि मेंबर को किस ओर मोड़ कर लेके जाना है। आपके जवाब पर ही निर्धारित होगी कि आपके इंटरव्यू किस प्रकार से होने हैं आगे। तो आप ये ध्यान रखेंगे कि आप जो भी मेंबर के सामने जवाब दे रहे हैं वह जवाब बहुत ही संतुलित होनी चाहिए। ये भी ध्यान रखना है कि आप, आप जिस भाषा में आपकी पकड़ अच्छी है उसी भाषा में इंटरव्यू दें शुरू से ही। और कितने मिनट तक इंटरव्यू होती है तो यह कोई फिक्स टाइम नहीं है, लेकिन पंद्रह से पंद्रह मिनट जो है, दस से पंद्रह मिनट जो है ये ऑलमोस्ट सभी छात्र के जो है इंटरव्यू चलते हैं। अपवाद स्वरूप किसी के बीस से पच्चीस मिनट भी हो सकते हैं, लेकिन पंद्रह स्टैंडर्ड जो टाइम है वो पंद्रह मिनट है। तो सारे छात्र जो आने वाले विषयों के साक्षात्कार देंगे वो ध्यान रखेंगे सर्वप्रथम पीएचडी, उसके बाद जो है आप वर्तमान में क्या कर रहे हैं, किस विषय को पढ़ा रहे हैं, पसंदीदा आपका टॉपिक क्या है, साथ ही साथ विषय के जो हैं पाठ्यक्रम, सिलेबस जो है आपको याद रखने हैं बैचलर डिग्री के और मास्टर डिग्री के, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि सिलेबस ही पूछ लिए जाते हैं कि जो है बैचलर डिग्री के क्या-क्या सिलेबस हैं, कितने यूनिट्स हैं, तो ये भी आपको याद रखने हैं। ये सभी आप कर लेंगे तो आपके जो हैं अच्छे स्कोर ज़रूर आएंगे। तो मैं अपने अनुभव और सीनियर्स या मित्र के अनुभव के आधार पर मैं इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जानकारी दिया हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस चैनल पर बने रहें। Thank you, धन्यवाद।